Hello friends, welcome to champion Guruji. Friends, आज के इस वीडियो में लोग एक बहुत ही शानदार मिश्रित भिन्न के क्वेश्चन को सॉल्व करने का सबसे बेहतरीन तरीका देखेंगे, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने में अधिकतर स्टूडेंट गलतियां करते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर पहला क्वेश्चन है कि 10 माइनस और यहाँ पर बड़ा कोष्टक लगा हुआ है दो पूर्णांक तीन बटा चार प्लस तीन पूर्णांक चार बटा पाँच है, और इसको सॉल्व करके इसका सही आंसर बताना है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, इसको सॉल्व करने से के लिए सबसे पहले क्या करेंगे, तो यहाँ पर 10 का यहाँ पर 10 लिख लेंगे और माइनस का माइनस लिख लेंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पर जो ब्रैकेट के अंदर है उसको सबसे पहले सॉल्व करेंगे, ठीक है। यानी दो पूर्णांक तीन बटा चार प्लस तीन पूर्णांक चार बटा पाँच को सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले देखिए यहाँ पर यह जो पूर्णांक में लिखा हुआ है ना दो पूर्णांक तीन बटा चार, तो इसको मिश्रित भिन्न कहते हैं। तो इसको सबसे पहले क्या करेंगे, तो साधारण भिन्न में चेंज करेंगे। तो देखिए साधारण भिन्न किसे कहते हैं, जैसे देखिए यह तीन बटा चार जो लिखा हुआ है ना, तीन बटा चार, इस तरह से अगर कोई भिन्न रहता है तो उसको साधारण भिन्न कहते हैं। लेकिन इसी तरह से यहाँ पर पूर्णांक में लिख देते हैं, जैसे तीन पूर्णांक तीन बटा चार लिख देंगे तो यह क्या हो जाएगा, तो मिश्रित भिन्न हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले इस मिश्रित भिन्न को क्या करेंगे, तो साधारण भिन्न में चेंज करेंगे। तो देखिए साधारण भिन्न में चेंज करने के लिए क्या करते हैं, तो यहाँ पर देखिए तीन बटा चार है, या जो ऊपर है उसको अंश कहते हैं और नीचे जो हर है उसको हर कहते हैं, ठीक है। तो इस हर को क्या करते हैं, तो इस पूर्णांक में सबसे पहले गुना करते हैं, यानी चार में दो से गुना करेंगे तो आठ हो जाएगा और उसके बाद इसको अंश में जोड़ देते हैं, तो चार दूना आठ और आठ और तीन जोड़ेंगे तो क्या आ जाएगा, तो ग्यारह आ जाएगा और बटा में यहाँ पर चार आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर ब्रैकेट में है यह और प्लस यहाँ पर देखिए फिर इसको करके क्या करेंगे, तो साधारण भिन्न में चेंज करेंगे, तो इसको भी उसी तरह से चेंज करेंगे। यहाँ पर सबसे पहले इस पाँच से तीन में गुना करेंगे तो पाँच तिया पंद्रह हो जाएगा और इसको जोड़ देंगे, पाँच तिया पंद्रह और चार उन्नीस हो जाएगा, उन्नीस और बटा में यहाँ पर पाँच हो जाएगा, ठीक है। और इसको ब्रैकेट के अंदर बंद कर देंगे, ठीक है। तो देखिए अब क्या करेंगे, तो यहाँ पर देखिए साधारण भिन्न में यहाँ आ गया है, तो सबसे पहले इसे भिन्न के जोड़ की तरह सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो देखिए दस का दस लिख देंगे माइनस, यहाँ पर देखिए इसको सॉल्व करने के लिए सबसे पहले क्या करते हैं, तो देखिए हर में जो रहता है उसको उसका एलसीएम लेते हैं। तो देखिए इसके हर में चार है और इसके हर में पाँच है, यानी चार और पाँच का एलसीएम लेंगे, चार और पाँच का इस तरह से एलसीएम निकालेंगे। देखिए यह भाग विधि से एलसीएम निकालना होता है, लेकिन देखिए अगर कोई भी दो संख्या लगातार होता है, जैसे चार पाँच हो गया या तीन चार हो गया या पाँच छः हो गया, इस तरह से कोई भी दो संख्या लगातार रहेगा तो उसका एलसीएम निकालने के लिए क्या करते हैं, तो उसको सीधा गुना कर देते हैं। यानी चार और पाँच जो लगातार संख्या है दो, इसको गुना कर देंगे तो पाँच में चार से गुना करेंगे तो क्या आ जाएगा, तो बीस आ जाएगा और यहीं इसका एलसीएम हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए क्या करेंगे, तो इस चार से यानी इसके हर से इस एलसीएम में भाग करेंगे, तो चार से बीस में भाग करेंगे तो क्या आ जाएगा, तो पाँच आ जाएगा, क्योंकि चार पचे बीस होता है तो पाँच आ गया, और जो पाँच आया उसको इसमें गुना कर देंगे पाँच से, तो ग्यारह पचे क्या हो जाएगा, तो पचपन आ जाएगा, और प्लस फिर इस पाँच से बीस में भाग करेंगे तो पाँच चौका बीस हो जाएगा, यानी चार आ जाएगा, और चार से उन्नीस में गुना करेंगे तो उन्नीस चौका क्या होता है, तो छिहत्तर होता है। अब क्या करेंगे, इसको जोड़ लेंगे।
तो देखिए दस का यहाँ पर दस आ जाएगा माइनस, और यहाँ पर देखिए पचपन और छिहत्तर को जोड़ेंगे तो देखिए छः और पाँच को जोड़ेंगे तो छः पाँच ग्यारह का एक हासिल का एक, सात पाँच बारह और हासिल का एक जोड़ेंगे तो क्या आ जाएगा, तो यहाँ पर तेरह आ जाएगा, ठीक है, तेरह आ जाएगा और बटा में यहाँ पर बीस आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए इसको सॉल्व करेंगे, यानी देखिए यह दस बटा कुछ भी नहीं है तो दस बटा यहाँ पर एक आ जाएगा और यह भिन्न के घटाव की तरह सॉल्व होगा, ठीक है। तो देखिए इसको सॉल्व करते हैं तो देखिए एक और बीस का एलसीएम लेंगे तो क्या आ जाएगा, तो बीस ही आ जाएगा, और एक से एक से इस बीस में भाग करेंगे तो क्या आ जाएगा, तो बीस आ जाएगा, और बीस में दस से गुना करेंगे तो यहाँ पर दो सौ आ जाएगा माइनस, यहाँ पर देखिए यहाँ पर बीस से बीस में भाग करेंगे तो एक आएगा, और एक से एक सौ इकतीस में गुना करेंगे तो एक सौ इकतीस आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर इसको घटा कर लिखेंगे, यानी दो सौ में से एक सौ इकतीस घटाएंगे तो देखिए जीरो में से एक नहीं घटेगा तो हासिल लेंगे तो यह दस बन जाएगा, दस में से एक घटेगा तो नौ आ जाएगा, फिर यहाँ पर नौ बच जाएगा क्योंकि एक हासिल दे दिए हैं तो नौ में से तीन घटाएंगे तो छः आ जाएगा, और यहाँ पर क्या बचा है तो एक बचा है क्योंकि हासिल दे दिया है तो एक में से एक घटेगा तो जीरो आ जाएगा, तो जीरो नहीं लिखेंगे और यहाँ पर बाटा में बीस को लिख देंगे, ठीक है। यानी इसका सही आंसर क्या निकल कर आ गया तो उनहत्तर बटा बीस निकल कर आ गया, ठीक है। अब देखिए इसको पूर्णांक में भी चेंज कर सकते हैं, जैसे देखिए उनहत्तर बटा बीस है, यानी देखिए ऊपर यानी अंश में अगर बड़ी संख्या रहता है और हर में छोटी संख्या रहता है तो उसे पूर्णांक में भी चेंज कर सकते हैं। कैसे पूर्णांक में चेंज करेंगे तो देखिए हर जो में रहता है उससे भाग करेंगे अंश में, यानी इस बीस से उनहत्तर में भाग करेंगे, ठीक है, अंश में भाग करते हैं तो देखिए बीस तिया यहाँ पर साठ लगा देंगे और यहाँ पर नौ शेष बच जाएगा, ठीक है। और देखिए इसको पूर्णांक में लिखने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पर जो भागफल आया है उसको यहाँ पर पूर्णांक में लिखेंगे और इस तरह से एक बाटा देंगे, और यहाँ पर देखिए यहाँ पर जो शेष बचा है उसको ऊपर लिखेंगे, अंश में लिखेंगे, और जो जिससे भाग किए थे उसको नीचे लिखेंगे हर में, तो यहाँ पर बीस लिख देंगे, ठीक है। यानी यहाँ पर तीन पूर्णांक नौ बटा बीस आ जाएगा। और इसको और फिर से चेंज करेंगे तो देखिए बीस में तीन से गुना करेंगे तो बीस तिया साठ, और यहाँ पर नौ जोड़ेंगे तो साठ और नौ उनहत्तर आ जाएगा और बटा में बीस आ जाएगा, तो यही इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों इस तरीके से आप इस तरह के mishrit bhinn ka sawal को बहुत ही आसान तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि ऐसी वीडियो आपको एक मिलते हैं।